अगर चलती ट्रेन दो टुकडों में बढ़ जाए तो क्या होगा? ऐसा कभी भी हो जाए तो कोई खत्रे की बात नहीं है क्योंकि जैसे ही ट्रेन के दो टुकडे होंगे वैसे ही एर पाइप में भरी हुई हवा धीरे धीरे रिलीस हो जाएगी और जिस आधी ट्रेन में इंजन लगा होगा वो आधी ट्रेन थोड़ी सी स्पीड में आगे निकल जाएगी जबके पीछे वली आधी ट्रेन की स्पीड जल्दी स्लो हो जाएगी इस तरह दोनों ट्रेन के टुकडे एक दूसरे से टकराएंगे नहीं थोड़ी देर बाद ट्रेन के दोनों हिस्तों पर ब्रेक लगनी की वज़ा से ट्रेन अपने आप ही रुख जाएगी और इतने टाइम में तो ट्रेन के ड्राइवर और मैनेजर को ये बात पता चल ही जाएगी कि ट्रेन के दो टुकड़े हो गए हैं। अब इसी तरह ट्रेन और ट्रेन से जुड़ी नॉलिजबल वीडियो को देखने के लिए वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। इस वीडियो में इतना ही अब मिलते हैं अगली वीडियो में।